आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे bakery style sponge cake नहीं, बेकरी वाला ही स्पॉन्ज आप सीखेंगे, स्पॉन्ज बनाना सीखेंगे, या चॉकलेट हो या वनीला, आप कैसे बनाएंगे। क्योंकि बहुत सारे लोग बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, मैदा, बटर, कंडेंस मिल्क, इन सब के झंझट में पड़ना ही नहीं चाहते, तो उनके लिए तो ये कमाल है, धमाल है, बेमिसाल है। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सबसे पहले मैं बता देती हूँ कि ये बनाएंगे कैसे। तो उसके लिए हमने देखिए लिया है प्रीमिक्स का पाउडर, जो प्रीमिक्स पाउडर आता है तो एकदम बिल्कुल बेकरी वाला। अगर आपको केक बनानी है तो आप ये प्रीमिक्स ज़रूर यूज़ कीजिए। और जिसे बहुत सारे झंझटों में नहीं पड़ना है ना कि अरे यार मैदा लेकर आओ, दही लेकर आओ, चीनी पीसो, मतलब कंडेंस मिल्क, बटर, बिटर, ये सब जिसे नहीं करना है, जो ये झंझट में ही नहीं पड़ना चाहता है, उसके लिए सच में बहुत ही कमाल का है ये। तो ये देखिए मैंने लिया है बेकरी वाला ही प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है, प्रीमिक्स लिया है मैंने वनीला का। और एक वनीला आप लेकर आए ना पाउडर प्रीमिक्स, तो आप बहुत सारे फ्लेवर की केक बनाकर रेडी कर लेंगे। तो छोटे पैकेट लेकर आइए, हाफ़ के जी का भी मिलता है, वन फोर्थ जो पाव आता है ना, पाव के जी का भी मिलता है, वन के जी का, आपको जैसे बनाना वो छोटा पैकेट लेकर आइए। मैं आपको बड़ा पैकेट में का दिखा देती हूँ। तो सबसे पहले हम बनाएंगे Chocolate sponge. तो उसके लिए मैंने 1 कप प्रीमिक्स लिया है, 200 सौ एम एल वाला जो कप आता है ना, उससे मैंने 1 कप लिया है। और अब मैं इसमें coco powder ऐड करूँगी। तो coco powder आपको कितना ऐड करना है, क्योंकि अगर 1 टीस्पून या 1 टेबलस्पून भी डालते हैं ना तो परफेक्ट वो नहीं बनेगा जैसा हम बिल्कुल चॉकलेट प्रीमिक्स से बनाते हैं, बिल्कुल वैसा नहीं बनेगा। तो मैंने 1/4 इसमें से प्रीमिक्स निकाल लिया है, वनीला वाला ही 1/4 निकाल लिया है, और इसमें 1/4 ही मैं coco powder यूज़ करूँगी। आप किसी भी ब्रांड का जो आपको पसंद हो या फिर यूज़ करते हो वो आप डाल दीजिए, और डाल के हमें अच्छे से छान लेना है। तो जब आप ऐसे इस मेथड से बनाएंगे ना तो आपको बिल्कुल वैसे ही रिजल्ट मिलने वाला है जैसे आप बिल्कुल प्रीमिक्स लेकर आते हैं ना चॉकलेट वाली, सेम वैसे ही टेक्सचर, वही लाइट, सब कुछ वैसे ही शाइनिंग आने वाली है। तो पहले हमें अच्छे से कर लेना है मिक्स ड्राई में ही, उसके बाद हम लेंगे पानी। तो देखिए मैंने जो 200 सौ एम एल वाले कप से प्रीमिक्स लिया है उसी से मैं आधा 100 एम एल लूँगी पानी। तो देखिए इसमें मैंने 100 एम एल ले लिया है पानी, और थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे। तो पहले थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कीजिए, क्योंकि जो जब आप इसमें coco powder ऐड कर देते हैं ना तो ये पानी पूरा ले लेगा। आधा कप जो भी पानी आप इसमें ले रहे हैं ना, मीन्स 100 एम एल, वो पूरा पानी इसमें चला जाएगा। लेकिन अगर यही आप वनीला बना रहे हैं तो बिल्कुल डिफरेंट होगा। मैं आपको वो भी बता देती हूँ कि उसमें पानी कम क्यों लगेगा और इसमें ज़्यादा क्यों। इसमें coco powder की वजह से ये पूरा पानी 100 एम एल लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। तो जो भी मैं बातें आपको बता रही हूँ वो आप सारी बातों को फॉलो ज़रूर कीजिए और ज़रूर ऐसे ट्राई कीजिए। ये देखिए बिल्कुल यही टेक्सचर होता है जब आप चॉकलेट प्रीमिक्स से बनाते हैं केक, तो स्पॉन्ज जब बनाते हैं तो बिल्कुल ऐसी ही बनती है, बिल्कुल शाइनिंग, और कलर बहुत अच्छा आता है, कलर बिल्कुल डार्क आता है। अगर आपने यही थोड़ा यूज़ किया तो फिर कलर उसका चेंज हो जाएगा, बिल्कुल थोड़ा सा फीका फीका सा दिखता है। और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट आया है, परफेक्ट कलर बनना है।
और इसमें मैंने पानी पूरा यूज़ कर दिया है, पूरा आधा कप पानी, सौ एम एल पानी पूरा यूज़ कर लिया। अब इसमें मैं डालूँगी oil. तो oil हमें डालना है वन टीस्पून, मतलब खाने की जो चम्मच होती है उससे एक चम्मच डालिए, उसे थोड़ा कम भी रहा तो भी चलेगा। अगर आपको इसमें oil नहीं डालना है तो भी ये बिल्कुल परफेक्ट बनता है। ऐसा नहीं है कि oil इसमें डालना ज़रूरी ही है, पर थोड़ा सा इसमें oil डाल देंगे ना तो केक आपका शाइनी बनेगा, थोड़ा सॉफ्ट बनेगा, बिल्कुल मॉइस्ट बनेगा आपका केक। तो ये देखिए मैंने केक टिन में पोर कर दिया और केक टिन में मैंने कोई बटर पेपर वगैरह का यूज़ नहीं किया, सिर्फ oil से हल्का सा ग्रेस किया है और इसमें डाल दिया है अपना बैटर। और बैटर डालने के बाद अच्छे से कर लीजिए टैप, और फिर टैप करके देखिए मैंने तवा रख दिया था पहले से ही, दो मिनट के लिए मैंने प्रीहीट किया हुआ है लो फ्लेम पे, और मैंने एक स्टैंड रख दिया है और कुछ भी इस पर नहीं रखा है, और इसके ऊपर मैंने डाल दिया अपना केक टिन। और किसी भी भगोने से आप इसे ढक दीजिए, आप चाहे तो कढ़ाई वगैरह में भी बना सकते हैं, पर तवा बहुत ईजी हो जाता है। देखिए आप ऐसे ढक देंगे तो बिल्कुल एयर नहीं जाती है। तो अभी मैं उसे रख दिया बेक होने के लिए। तब तक मैं Vanilla Sponge रेडी कर लेती हूँ। देखिए उसी कप से 200 सौ एम एल वाले कप से ही मैंने लिया है एक कप premix. तो इसे हमें ले लेना है और अच्छे से छान लेना है, और छानना बहुत ही ज़रूरी है, तो छान कर ही यूज़ कीजिए जब भी आप अगर premix बनाते, premix से अगर स्पॉन्ज बना रहे हैं तो। और इतना माइंड ब्लोइंग बनता है ना, बहुत ही सुपर सॉफ्ट बनता है ये। तो ये देखिए मैंने इस इसमें भी हाफ़ कप ही पानी लिया है, जितना हमने चॉकलेट वाले premix में लिया था उतना ही इसमें हंड्रेड एम एल पानी इसमें भी लिया है। पर इसमें पूरा पानी नहीं जाएगा, पूरा पानी ख़त्म नहीं, इसमें पानी बच जाएगा। क्यों ऐसा हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि हमने जो चॉकलेट जो coco powder यूज़ किया ना, उसकी वजह से उसमें थोड़ा सा पानी एक्स्ट्रा गया, मीन्स हाफ कप पूरा गया और इसमें हाफ कप नहीं लगा, आप देख सकते हैं उतना पानी इसमें बच गया है। फिर अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा oil. तो oil इसमें भी वन टीस्पून ही मैंने डाला है क्योंकि दोनों का मेज़रमेंट सेम है, इसलिए oil भी मैंने वन टीस्पून उसमें भी डाला है और इसमें भी डाला है। डाल के अच्छे से कर लीजिए मिक्स और अपने केक टिन को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए। अगर आप चाहें बटर पेपर लगाना तो लगा सकते हैं, और बटर पेपर घर पे कैसे बनाना है इसकी वीडियो मेरे चैनल पर है, आप देख सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसमें अपने केक टिन में इसे अच्छे से कर लेती हूँ पोर, अच्छे से रख देती हूँ बैटर को, और इसे भी टैप करके अब फिर वापस उसी प्रोसेस से हमें कर लेना है बेक। आप चाहें तो ओवन पे भी बेक कर सकते हैं। ओवन में 180 डिग्री पे 20 टू 25 मिनट में बहुत ही अच्छे से बेक हो जाएगा। ये देखिए मैंने अच्छे से इसे केक टिन में निकाल लिया है और इसे भी कर दिया मैंने टैप। और टैप करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तो टैप करना आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। मैं देखिए मैं दूसरी साइड में दूसरा तवा रखा है, उसके ऊपर मैंने एक रख दिया है कोई भी प्लेट या कटोरी, अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो इसे बहुत ही बेस्ट बनता है। फिर ये देखिए मैंने रख दिया केक टिन। अब मैं इसे ढक दूँगी और 20 से 25 मिनट इस तवा पे भी लग जाएंगे बेक होने के लिए।
काम घर पे बैठ जाओ तो खाओगे क्या जो तुमको चाहिए महीना में इतना पैसा है।
जब तक वो बेक हो रहा है, ये देखिए बेक हो गया है। और आप ऐसे टूथपिक से चेक कीजिए, क्लीन निकलता है तो समझिए आपका केक पूरी तरह से बेक है। और दोनों देखिए बिल्कुल अच्छा चिकना बना है, बिल्कुल सॉफ्ट बना है, आप देख सकते हैं।
चीज़ नहीं हाँ बड़े छोटे का लिहाज भी नहीं है।
ये भी बिल्कुल चिकना है और वो भी, तो दोनों को चेक कर लिया और इसे मैंने ठंडा भी कर लिया। अब मैं निकाल देती हूँ। तो देखिए किनारे से साइड से मैंने अच्छे से स्क्रैप कर लिया है और थोड़ा थोड़ा सा नाइफ़ से मैंने इसे हिला दिया है और ये देखिए निकल गया आपका vanilla premix से बना हुआ Vanilla Sponge Cake. और बिल्कुल बेकरी वाला ही, बेकरी स्टाइल भी नहीं कहेंगे इसे, बेकरी वाला ही कहेंगे, क्योंकि वो लोग भी बेकरी प्रोडक्ट ही यूज़ करते हैं, यही vanilla premix ऐसा ही यूज़ करते हैं। और ये देखिए इसकी सॉफ्टनेस मैं आपको दिखा देती हूँ कि कैसी है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम बिल्कुल सुपर सॉफ्ट बोलूँगी मैं इसे। आप कट करेंगे ना तो ऐसा लगेगा आपने मतलब जो रुई होती है ना वैसा कुछ है, ऐसा लगेगा आपने रुई को ही कट करना है, मतलब इतनी सावधानी से आपको कट करना है, बहुत ज़्यादा ही सुपर सॉफ्ट है। वैसे घर वाला भी प्रीमिक्स बनता है बिल्कुल वैसे ही, मैंने वनीला और चॉकलेट प्रीमिक्स दोनों रेसिपी शेयर की है, अगर आपने नहीं देखी तो आप ज़रूर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी मैं। और बिल्कुल ऐसा ही बनकर रेडी होता है, थोड़ा सा फ़र्क आएगा, मीन्स जो बाहर से हमने लाया ना ये प्रीमिक्स, इसमें और होममेड वाले में थोड़ा ही फ़र्क रहेगा, लेकिन टेस्ट बिल्कुल सेम ही आएगा और सॉफ्टनेस भी बिल्कुल ऐसी ही आने वाली है। आप ज़रूर देखिए वो वीडियो। तो ये देखिए मैंने इसकी पतली लेयर की है, तो पतली लेयर भी बहुत ही अच्छे से हुई है और कितनी सॉफ्ट है आप देख सकते हैं, मेरे हाथ में जैसे घुमा रही हूँ वैसे ही घूम रही है ये। तो अगर आप अगली बार बिना किसी झंझट के अगर बनाना चाहते हैं तो प्रीमिक्स ऐसा मार्केट से लाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये देखिए चॉकलेट वाला जो हमने बनाया है वो भी कितना बढ़िया शाइनी बनकर रेडी हुआ, आप देख सकते हैं इसकी शाइन कितनी अच्छी आई है और सॉफ्ट भी बहुत ही ज़्यादा बना है। मैं ज़ोर से दबा नहीं सकती इसे, क्योंकि ज़रा सा भी दबाए तो मेरी उंगलियां अंदर चली जाएंगी, मीन्स एकदम टूट जाएगा ये केक, इतना सॉफ्ट है। और कितने अच्छे से बेक हुआ है ये भी देख सकते हैं। अक्सर आप अगर केक बेक नहीं हुआ है, आप अगर फिंगर से ऐसे डिप करेंगे ना तो वहाँ वो गड्ढा हो जाएगा और दब सा जाता है, पर ये ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई भी बना लेगा इसे। अगर आप प्रीमिक्स से केक बनाते हैं तो, जिसे कुछ भी नहीं आता ना बेकिंग का भी, भी वो भी बना लेगा। तो आप ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत पसंद आया मुझे ये। तो ये मैंने सोचा आप लोगों के साथ क्यों नहीं वीडियो शेयर की जाए। तो अगर वीडियो पसंद आई होगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, ताकि मेरी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको मिले और बहुत कुछ मेरी हर वीडियो से आपको सीखने को मिले। और हाँ, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लीजिए कि मेरी वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो बेझिझक आप मुझसे वहाँ पर चैट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। तो ये देखिए हो गया है ये रेडी और कितना अच्छा कितना सॉफ्ट बना है, इसकी जाली भी बहुत ही परफेक्ट है ये। तो अब ये देखिए मुझे तो बहुत पसंद आई, आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, मतलब मैं जैसे घुमा रही हूँ ना वैसे वो मेरी फिंगर पे, जैसे बोलते हैं उंगलियों पे नचाना, वैसे ही ये बिल्कुल उंगलियों पे आपकी नाचेगी, इतनी सॉफ्ट है ये देखिए।
तो आप भी ऐसे ही बनाकर रेडी कीजिए और बिल्कुल बेकरी जैसा ही केक घर पर बना कर रेडी कीजिए। और मैं इसकी आइसिंग भी दिखाने वाली हूँ, तो चॉकलेट केक की आइसिंग कैसे करेंगे हम, इसे ब्लैक फॉरेस्ट बनाना हो तो कैसे बनाएंगे, तो मेरी नेक्स्ट वीडियो यही है। इसी premix से बने हुए जो स्पॉन्ज आप देख रहे हैं, तो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई है, तो आप लोग बोर ना हो इसकी वजह से मैंने उसमें ऐड नहीं किया। तो कल की वीडियो बिल्कुल मिस मत कीजिए, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा और कल देखना बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि कल आपको इसी चॉकलेट premix से बना कर दिखाऊंगी मैं ब्लैक फॉरेस्ट केक। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, और आप इंजॉय कीजिए तब तक वीडियो को, और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, भूलना नहीं है, फटाफट से अभी शेयर कर दीजिए। तो चलिए, thanks for watching, bye bye, thank you.